दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी syngenta की Cultar के बारे में। इसमें टेक्निकल कंटेंट क्या आता है, कौन-कौन सी फसलों में किस स्टेज में यूज करना चाहिए और हर फसल में पौधे में इसकी डोज बहुत ही डिफरेंट होती है, यूज भी अलग-अलग तरीके से करना होता है। तो क्रॉप में आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लांट्स में आपको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, परफेक्ट डोज, price, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में कवर करूंगी, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। syngenta का Cultar, जिसमें कि टेक्निकल कंटेंट आता है Paclobutrazol 23% SC फॉर्म में ये आता है। एससी यानी सस्पेंशन कंसंट्रेट फॉर्म में ये आता है, सफ़ेद लिक्विड गाढ़ा सा ये आता है, जो कि systemic plant growth regulator ये होता है। इसको फसलों में दोस्तों इस्तेमाल क्यों करना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट तो जिस भी प्लांट्स में या फसलों में अगर फ्लावर्स कम आ रहे हैं और वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो रही है, यानी कि इंटरनोड की लेंथ कम करने के लिए और वेजिटेटिव ग्रोथ को कंट्रोल करके ज़्यादा मात्रा में फ्लावर्स लाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। उसके साथ ही कंदवर्गीय फसलों में कंद की साइज बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि वेजिटेटिव ग्रोथ कंट्रोल करके रिप्रोडक्टिव ग्रोथ बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कौन-कौन सी फसलों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो सभी प्रकार की कंदवर्गीय फसलें जैसे कि प्याज, लहसुन, आलू, गाजर, मूंगफली, मूली, इस तरीके की फसलों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ ही बागवानी में प्लांट्स जैसे अनार, आम, सेब, अंगूर, नींबू, कटहल, पपीता, इस तरीके के प्लांट्स में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा प्याज, लहसुन, आलू में किया जाता है और अनार, आम, सेब में इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है। price की बात की जाए तो 50 एम एल की बोतल है जो मेरे पास, इस पे एम आर पी है चार सौ उन्नीस रुपये और लगभग ये साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये की समथिंग ही मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। price दोस्तों इनकी अप डाउन हो सकती है। इसकी परफेक्ट डोज की बात की जाए तो डोज दोस्तों अलग-अलग होती है, प्लांट्स में अलग और स्प्रे करेंगे तो स्प्रे इसका अलग होता है। स्प्रे में इसकी परफेक्ट डोज होती है 60 से 70 एम एल प्रति 200 लीटर पानी में मिक्स करेंगे और एक एकड़ के लिए यूज करेंगे, स्प्रे करेंगे। 100 लीटर पानी में 30 से 35 एम एल आप यूज कर सकते हैं और अगर 15 से 16 लीटर या 17-18 लीटर के टैंक से आप स्प्रे करते हैं, यानी प्रति पंप आप स्प्रे करते हैं, तो 6 से 7 एम एल प्रति पंप में आप मिक्स करेंगे और स्प्रे करेंगे। और सबसे ज़्यादा जैसा कि मैंने बताया कि आम के प्लांट्स में इसका ज़्यादा रूट में इस्तेमाल होता है, जड़ों में दे करके इसका इस्तेमाल होता है। तो 7 से 15 साल का अगर प्लांट है आम का, उसमें आप 15 एम एल 10 लीटर पानी में मिक्स करके प्लांट के चारों तरफ रूट में डालेंगे।
16 से 25 साल का प्लांट है, उसमें आप 20 ml 10 लीटर पानी में मिक्स करके इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, पानी आप ज़्यादा ले सकते हैं, डोज यही रखनी है। 25 साल से बड़ा प्लांट है तो 25 से 30 ml आप यूज कर सकते हैं। पानी में मिक्स करके रूट में आपको डालना होता है। अनार के प्लांट्स में अगर आप पर प्लांट के हिसाब से ड्रिप में चला रहे हैं तो 3 ml पर प्लांट के हिसाब से जाना चाहिए, या फिर आप जैसे रूट में पर प्लांट अलग अलग डाल रहे हैं तो 3 ml 2 लीटर पानी में मिक्स करके प्लांट के चारों तरफ आपको डालना होता है। combination की बात की जाए तो इसके साथ में एन पी के जीरो जीरो पचास को मिक्स करके यूज कर सकते हैं। और फ्लोरिंग स्टेज के लिए आप यूज कर रहे हैं यानी ज़्यादा फ्लावर्स के लिए तो फ्रूट सेटिंग में किसी टाइप की प्रॉब्लम नहीं आए, इसलिए उस समय किसान सबसे ज़्यादा बोरोन 20% का यूज करते हैं, तो बोरोन 20% भी इसके साथ में मिक्स करके आप यूज कर सकते हैं। और भी कुछ combination आप करना चाह रहे हैं तो मुझे comment करके आप ज़रूर बताएं। एक फसल में एक ही बार आप इसको यूज करना चाहिए और विशेष सावधानी आप ज़रूर ध्यान रखें कि इसको यूज करने से पहले अपनी फसल में नमी होना बहुत ही आवश्यक है। पहले दिन आप पानी दें, नेक्स्ट डे आप स्प्रे करें। अगर आप इवनिंग में स्प्रे कर रहे हैं तो मॉर्निंग में आप क्रॉप में पानी दे दें। इस तरीके से यानी कि इसको यूज करने से पहले आपको फसल में पानी जरूर देना है ताकि फसल में नमी रहे। अगर फसल में नमी नहीं रहेगी फिर आप इसका स्प्रे कर देंगे तो साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकता है, तो सावधानी जरूर ध्यान रखें। और भी कोई क्वेरी है comment बॉक्स में आप अपना सवाल कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।